Hello everyone, today's video is based on the 9th class geography for Urdu medium और आज का हमारा टॉपिक है शहरकारी urbanization। सो इस वीडियो में हमें बेसिकली ये देखना है कि शहरकारी होती क्या है, यानी कि शहर किस तरह से वजूद में आते हैं या फिर किस तरह से बनते हैं। Okay, so let's get into the video. अब यहाँ पर चैप्टर में एक्सप्लेन किया गया है कि अगर हम पुराने ज़माने पर नज़र डालें तो हमें पता चलेगा कि उस वक्त जो है ज़राअत ही अहम पेशा हुआ करता था और बाकी तमाम पेशे जो है ज़राअत पर ही मबनी हुआ करते थे, मतलब कि ज़राअत से रिलेटेड हुआ करते थे, जैसे कि फ़सलों की पैदावार करना, उसकी कटाई करना, उसकी सफाई करना, ठीक है। लेकिन गुज़िश्ता कुछ अरसे से देही इलाकों के आसपास सनअतों की तामीर शुरू हो गई। अब सनअतें मसलन कारखाने, मीलें, बिजली के मंसूबे वगैरह, इसकी वजह से आसपास के इलाके के जो लोग थे वो कामकाज की तलाश में गांव की तरफ आने लगे और गांव की आबादी में इजाफ़ा हो गया। अब जब आबादी में इजाफ़ा होने लगा तो लोगों को खिदमात फ़राहम करने के लिए जो है मुख्तलिफ़ पेशे वजूद में आने लगे। फॉर एग्ज़ाम्पल कि कोई शहर है, वहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर क्या होगा कि दवाखानों की ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ पे जो है छोटी छोटी शॉप्स, मॉल की ज़रूरत पड़ेगी, अस्पताल की और तफरी गाह की, ठीक है, पार्क वगैरह होते हैं, गार्डन होते हैं शहरों में। सो इन तमाम चीज़ों से रिलेटेड पेशे वजूद में आने लगे, जिसकी वजह से जो है गाँव वसी हो गए, तवील हो गए। और ऐसा पहले से नहीं था कि शहर अलग है या गांव अलग है, बल्कि गांव की आबादी में इजाफ़ा होने की वजह से और मुख्तलिफ़ पेशे वजूद में आने की वजह से जो है गांव या देही इलाके शहरों में तब्दील हो गए, ठीक है। अब जब गांव की आबादी में इजाफ़ा हुआ तो वहाँ की जो है इंतज़ामिया में भी तब्दीली आ गई। अब इंतज़ामिया मतलब कि अक्सर आप गांव में देखते होंगे कि वहाँ पर जो है ग्राम पंचायत होती है, ठीक है, ग्राम पंचायत से ही जो है मुख्तलिफ़ किस्म की सहूलतें फ़राहम की जाती हैं। लेकिन शहरों में जो है नगर परिषद या फिर जो है नगर पालिका होती है। तो जब गाँव तवील होने लगे तो वहाँ पर जो है ग्राम पंचायत नगर परिषद या फिर नगर पालिका में तब्दील हो गई। अब इन इंतज़ामिया के ज़िम्मे जो है शहरों की बुनियादी खिदमात होती हैं। बुनियादी खिदमात मतलब कि पीने का पानी फ़राहम करवाना, रास्ते बनवाना, नकल व हमल के ज़राए फ़राहम करवाना, पानी की नक्कासी करवाना, रास्तों की रोशनकारी मतलब कि स्ट्रीट लाइट लगवाना, तफरी के मुकामात बनवाना, बागात बनाना, ठीक है, जिसके नतीजतन जो है गांव शहर में तब्दील हो जाते हैं, ठीक है। अब इसके बाद बताया गया है कि 1961 में की गई मरदुमशुमारी यानी सेंसस के ज़रिए शहरों के कुछ मेयार तय किए गए हैं। अब उनके मुताबिक अगर 75% आबादी जो है गैर ज़राई पेशे से वाबस्ता होती है तो उस इलाके को जो है बस्ती या फिर शहर समझा जाएगा, ठीक है। उस बस्ती की आबादी 5000 से ज़्यादा होनी चाहिए और बस्ती की आबादी में 400 अफराद फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में होने चाहिए। सो ऐसे इलाके को हम जो है शहर कहेंगे, ओके। अब इसके बाद 1961 से 2011 तक जो है शहरी आबादी के बारे में बताया गया है कि 1961 से 1981 तक जो है पाँच आशारिया पाँच फ़ीसद का इजाफ़ा हुआ आबादी में और 1981 के बाद से 2011 तक जो है तेरह आशारिया सात तीन फ़ीसद का इजाफ़ा हुआ, यानी कि 1981 के बाद आबादी में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हुआ। अब इसकी भी चंद वजूहात हैं, सो आइए इसे देख लेते हैं।
अब यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट दिया गया है सनतकारी। सो हम ये पहले भी देख चुके हैं कि सनतकारी मतलब कि देही इलाकों के आसपास सनतों का वजूद में आना। अब सनतों की वजह से क्या होगा कि जो देही इलाकों के लोग हैं आसपास के, वो कामकाज की तलाश में गाँव में आकर बसने लगते हैं, जिसकी वजह से गाँव की आबादी में इजाफा हो जाता है और वो शहर में तब्दील हो जाती है। आपकी टेक्स्ट बुक में एक एग्जांपल दी गई है मुंबई की कि 19वीं सदी के दौरान मुंबई की आबादी में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, क्योंकि वहाँ पर जो है कपड़ा साजी की मिलें कायम की गई, बहुत सारी जो है कपड़ा साजी की मिलें कायम की गई, जिसकी वजह से वहाँ पर बड़े पैमाने पर रोज़गार फराहम होने लगा और आबादी में इजाफा हो गया और जो है वो शहर में तब्दील हो गया, जिसे जो है मुंबई का नाम दिया गया है। ओके, अब इसके बाद अगला पॉइंट दिया गया है तिजारत। तो तिजारत जो है शहरों में बड़े पैमाने पर होती हैं, क्योंकि शहरों में जो है उससे मुतालिक तमाम सहूलियात फ़राहम होती हैं, जैसे कि नकलो हमल के ज़राए होते हैं, सड़कें बनी होती हैं, तिजारती इमारतें होती हैं, बड़े बड़े गोदाम होते हैं जिसमें जो है बड़े पैमाने पर सामान रखा जाता है, बैंक होता है जिसकी वजह से पैसे के लेन देन में आसानी हो जाती है, बर्फ़ खाने वगैरह जो चीज़ें जल्दी ख़राब हो जाती हैं उसके लिए जो है बर्फ़ खाने वगैरह शहरों में दस्तयाब होते हैं। अब यहाँ पर नागपुर शहर की एग्जांपल दी गई है जो कि भारत के बीचों बीच है, जिसकी वजह से ये जो है तिजारती नुक्ते नज़र से सहूलियत बख्श माना जाता है, क्योंकि ये भारत के बीचों बीच वाक़ है और यहाँ पर जो है तिजारत से रिलेटेड तमाम सहूलतें मौजूद हैं, इसलिए यहाँ पर शहरकारी में यानी कि शहर की आबादी में इजाफ़ा हो रहा है। अब इसके बाद अगला पॉइंट दिया गया है मशीनकारी और टेक्नोलॉजी। तो हम अक्सर देखते हैं कि शहरों में जो है गांव की बनिस्बत बड़े पैमाने पर मशीनें और नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती हैं, जिसकी वजह से जो है हर शोबे में तरक्की हो रही है और आबादी में इजाफ़ा हो रहा है। इसके बरक्स जो देही इलाके हैं वहाँ पर जो है बड़े पैमाने पर मशीनों का इस्तेमाल करके ज़राअत की जा रही है, जिसकी वजह से जो मज़दूर है वो बेरोज़गार हो जा रहे हैं। जो हाथ से काम किया जाता था वो अब मशीनों से किया जा रहा है, इसीलिए जो है ये तमाम लोग शहरों की तरफ मुतवज्जह हो रहे हैं काम की तलाश में। नतीजतन क्या हो रहा है कि शहरी आबादी में इजाफ़ा हो जा रहा है। ओके, अब इसके बाद नेक्स्ट है नकल मकानी। नकल मकानी मतलब कि माइग्रेशन, एक जगह से दूसरी जगह जाना। तो कुछ लोग जो है गांव से शहर की तरफ कुछ वक्त के लिए जाते हैं, सिर्फ जो है कामकाज की तलाश में, और कुछ लोग जो है तवील मुद्दत के लिए जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा वहीं पे रहने के लिए चले जाते हैं। तो इसे जो है हम मुस्तकिल नकल मकानी कहेंगे। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लोग जो है शहरों की मियारी ज़िंदगी से मुतवज्जह होते हैं और वहाँ पर जो है रोज़गार के मौके फ़राहम होते हैं, इसीलिए जो है शहरों की आबादी में इजाफ़ा होता जाता है। अब इसके बाद लास्ट पॉइंट है नकल हमल और मवासलात। तो यहाँ पर बताया गया है कि जिन इलाकों में सड़कें, रेल के रास्ते और नकल हमल में तरक्की हुई है, वहाँ पर जो है शहरकारी में इजाफ़ा हुआ है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोकण रेलवे की तरक्की की वजह से उसके आसपास जितने भी गांव थे या देही इलाके थे वहाँ पर जो है शहरकारी का आगाज़ हो गया है। अब इसके बाद दिया गया है शहरकारी के असरात। तो किसी भी चीज़ के जो है पॉजिटिव और निगेटिव इम्पैक्ट होते हैं, बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं और बहुत सारे जो है मसाइल भी पैदा हो जाते हैं। सो आइए वन बाय वन देखते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले शहरकारी के फ़ायदे बताए गए हैं कि शहरों के वजूद में आने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है माशरती इत्तेहाद। अब माशरती इत्तेहाद क्या होता है कि जो शहर होते हैं वहाँ पर जो है अलग अलग इलाकों से लोग आकर बसते हैं, इनके अलग अलग मज़हब होते हैं, अलग अलग रस्म व रिवाज होते हैं। तो ये तमाम लोग जो है अपने रस्म व रिवाज का तबादला करते हैं, यानी कि समाज में एक इत्तेहाद पैदा होता है। ओके, अब इसके बाद नेक्स्ट है जदीदकारी। अब शहरों में जो है मुख्तलिफ़ इलाकों के लोग आकर बसते हैं, जिसकी वजह से उनके पास जो है मुख्तलिफ़ इल्म, महारत और मालूमात होती हैं, जो कि जो है जदीद टेक्नोलॉजी में तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसकी वजह से जो है नए नए मंसूबे बनते हैं, स्कीमें बनती हैं, सनअतें वजूद में आती हैं और शहरों का जो है मेयार ज़िंदगी बुलंद होता है। अब इसके बाद बताया गया है कि शहरों में कौन कौन सी सहूलियात होती हैं। शहरों में जो है नकल व हमल और मवासलात के ज़राए मौजूद होते हैं, तालीम, तिब, फायर ब्रिगेड जैसी सहूलियात जो है शहरों में मौजूद होती हैं। अब नकल व हमल के ज़राए की वजह से जो है तिजारत में और बाज़ारों में इजाफ़ा होता है। शहरों में जो है आला तालीमी मरकज़ होते हैं, जिसकी वजह से जो है देही इलाकों के तुलबा जो है शहरों की तरफ रागिब होते हैं। शहरों में तिब्बी सहूलियात खूब तरक्की पाती हैं, मतलब कि शहरों में हर मर्ज़ के लिए डॉक्टर मौजूद होते हैं, दवाखाने होते हैं, हॉस्पिटल्स होते हैं और इमरजेंसी सर्विसेज वगैरह होती हैं। ओके, अब इसके बाद शहरकारी के मसाइल बताए गए हैं कि शहरों के वजूद में आने से क्या क्या मसाइल पैदा होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है झोपड़पट्टियाँ। अब शहरों की जो आबादी है उसमें दिन पर दिन इजाफ़ा होते जा रहा है। आसपास के जो लोग शहरों की तरफ रागिब होते हैं उनकी अक्सर माशी हालत जो है कमज़ोर होती है, उनकी रोज़गार कम होता है, इसीलिए वो लोग जो है शहरों के रहायशी इलाकों में मकानात ख़रीद नहीं पाते। तो वो लोग क्या करते हैं कि जो खाली जगहें शहरों में दस्तयाब होती हैं वहाँ पर जो है आर्जी या फिर जो है गैर पुख्ता मकानात बनाकर रहना शुरू कर देते हैं। अब ये जो घर होते हैं ये अक्सर गैर कानूनी होते हैं, जिसकी वजह से इन्हें जो है मुकामी इंतज़ामिया इदारे जो होते हैं उनसे कोई सहूलतें फ़राहम नहीं होती। ये घर जो है निहायत ही आसपास होते हैं, यहाँ के रास्ते बहुत ज़्यादा तंग होते हैं और बुनियादी सहूलियात नहीं होती, इसीलिए जो है इन झोपड़पट्टियों में जो है माशरती मसाइल या फिर जो है सेहत से मुतालिक मसाइल पैदा हो जाते हैं। अब इसके बाद अगला पॉइंट है नकल व हमल के मसाइल। अब क्योंकि शहर जो है बहुत बड़े बड़े होते हैं तो अक्सर लोग जो है शहरों के बाहर अपने मकानात बनाकर रहना शुरू कर देते हैं, लेकिन जो भी बुनियादी ज़रूरतें होती हैं वो अक्सर जो है शहर के मरकज़ी हिस्से में होती हैं, जैसे कि पेशे, सनअतें, तिजारत, तालीमी मरकज़, अस्पताल वगैरह, ये अक्सर जो है शहरों के बीच में होते हैं। तो यहाँ पर जो है बड़े पैमाने पर लोगों को आमोदरफ्त करनी पड़ती हैं, जिसकी वजह से जो नकल व हमल की खदमात हैं वो जो है नाकाफ़ी साबित होती हैं। इसीलिए अक्सर जो है शहरों के मरकज़ी हिस्से में गाड़ियों का हुजूम जमा हो जाता है। हम अक्सर देखते हैं कि मार्केट वगैरह में जो है बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है और नकल व हमल के मसाइल पैदा हो जाते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है आलूदगी। तो शहरों में आलूदगी जो है एक नहायत ही पेचीदा मसला बन गया है। शहरों में जो है तेज़ी से आबादी में इजाफ़ा हो रहा है, उसके साथ साथ जो है आलूदगी में भी बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। शहरों में जो है फ़िज़ाई आलूदगी और आबी आलूदगी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। अब फ़िज़ाई आलूदगी मतलब कि शहरों में बहुत ज़्यादा सनअतें होती हैं, जिसकी वजह से वहाँ से बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है और जो हवा होती है, जो फ़िज़ा होती है, वो आलूदा हो जाती हैं। अब पानी की आलूदगी, आबी आलूदगी मतलब कि जो छोटी छोटी नदियाँ होती हैं वहाँ पर कचरा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से पानी जो है आलूदा हो जाता है। तो आलूदगी जो है एक अहम मसला है शहरों के लिए। अब इसमें लास्ट पॉइंट है जराइम। तो शहरों में जो है क्राइम ज़्यादा होते हैं क्योंकि वहाँ पर जो है सब लोगों को रोज़गार फ़राहम नहीं होता, जिसकी वजह से वो पैसा कमाने के लिए गैर कानूनी रास्तों का इख्तियार करते हैं। नतीजतन क्या होता है कि शहर में चोरी, लड़ाई झगड़े बढ़ जाते हैं और पुलिस और अदालत पर जो है दबाव पड़ता है। अब इन तमाम मसाइल के अलावा भी जो है शहरों में जगहों की कीमतों में बेतहाशा इजाफ़ा हो रहा है और एक ग्रुप बंदी हो गई है, जिसकी वजह से शहर में तनाव बढ़ता जा रहा है। सो नाउ यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट होता है। ये चैप्टर बहुत ही ईजी है। सो, इसके जो क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं हम वो इंशाल्लाह प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। So thanks for watching the today's video.